आप इनको जानते हो, इनका नाम है दुगल साहब, यह है हमारी इंटरनेट की दुनिया के दुगल साहब, अब मैं नहीं है दुगल साहब क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि इनके पास सब चीजों का इलाज अवेलिबर है, कभी अर्थशास्तुरी होते हैं, तो कभी फाइनेंस ए परूरत नहीं है, वैसे इतली और बाटी सारे देशों का तो हालत आप जान ही रहे हो, और इसी महीने कहते हैं कि कोरोना बहुत भायानक है, और शाद सच है की नहीं, बट मैंने सुना है, कि इन्होंने शाद कोरोना की दवा भी खोज ली है, तो यह है हमारे दुगल साहब, जो हमें बगाईद आप देखने को मिल जाता है कि यह खुद को एक्सपोर्ट बताते हैं, तो यह जो दुगल साहब हैं, इनका तो क्रेडिबिल्टी तो फिलहाल मैं नहीं जानता, लेकिन जो मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ, इस सारी इंफोर्मेशन मैंने WHO, CDC और Department of Health के यहां से collect की है, तो इसका मतलब यह है कि अगर फ्यूचर में इस information को जो मैं आपसे share करने वाला हूँ, उसको लेकर अगर कोई update आता है, तो मैं मेरे Instagram पेज या Facebook पेज या Twitter पर इसके बारे में update दे सकूँगा, और आप उसे आँख बंद करके भरोसा कर सकते हो उसके उपर, यानि कि यह जो मैं news दूँगा, वो 100% सच होगी, तो आप ऐसे ही किसी भी random news जो या फिर tweet आप जो भी कहीं भी Facebook या फिर कहीं भी ऐसी news देख रहे हो, उस पर आँख बंद करके भरोसा ना करें, लोगों को सबसे बड़ी ये गलत फेमी है, जो मैं बताऊंगा, लोगों को यकीन नहीं होता कि मास्क और जो हैंड सेनिटाइजर हैं किसी काम के नहीं है, मैं हैरान हूँ कि लोगों ने कितने जाधा amount में हैंड सेनिटाइजर और मास्क को लेकर धोखा जड़ी या फिर जम है, गुलाब जल बेचा जा रहा है, और मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ कि ये काम नहीं करते, क्योंकि जो बंदा अगर हैंड सेनिटाइजर का यूज भी करना चाहता है, तो हैंड सेनिटाइजर उस वक्त में काम आता है, जब आपके हाथों को धोने के लिए पानी अवेलेब है, वो fat cell का बना हुआ है, और साबुन और तेल का मिलन तो आप जानते हो कितना प्यारा होता ही है, तो अगर आप साबुन से हाथ धोगे, minimum 30 seconds या 20 seconds के लिए, तो जो fat cell होता है, वो हो जाता है destroy, और उसका जो internal coding यानि कि internal जो organ है उस virus का, वो होता है exposed और उस virus की हो जाती है death तो जब आप हाथ धोते हो, तो वो flush में चला जाता है, यानि कि एक dead virus आपने पानी से आपके हाथों के उपर से निकाल दिया, तो mask उसको रोगता जरूर है, लेकिन उसी mask के उपर रह जाते हैं, तो mask भी आपके किसी काम का नहीं होता लोगों को सबसे बड़ी गयलत फैमी ये है कि अगर उन्हें कोरोना हो गया, तो उनकी मौत हो ही जानी है, जो कि बिलकुल गलत है, कोरोना और कुछ नहीं, एक सांस से related एक बिमारी है, इसे एक respiratory disease भी कहते हैं, कि आपको सांस लेने में अगर तकलीफ हो रही है, आपको बु लेकिन अगर आप कोरोना पॉजिटिव निकलते भी हो, तो आप इस वहम में ना जियें, कि आपको कोरोना हो गया, तो आपकी मौत पक्की है, तो there are higher chances कि आप उसे survive कर जाओ, आपको जादे जादे सांस लेने में दिक्कत ही होगी, और कई लोगों ने खुद को actually recover भी किया ह हुआ है, इसकी mortality rate 2% से भी कम है, एक सबसे बड़ी ग्यासत family healthy लोगों को है, जो जिम जाते हैं, जो बहुत जादा अच्छा खाते हैं, ताकि उनकी immunity strong रहे, और मैं healthy हूँ, मुझे कैसे corona हो सकता है, और हो भी जाए तो मैं recover कर लूँगा, यहीं तो लोग नहीं समझ पाते ह कि आप healthy हो, आप अगर आप खुद travel कर रहे हो, उन लोगों के बीच जिनकी immunity strong नहीं है, जैसे कि local transfer आपको देखने मिल जाएगा, कि बच्चे से लेकर बूढ़े तक travel करते हैं उसी train से, अब उसमें आप ऐसी public जगा पर जाओ, आप को corona हो, और आप उसको सामने वाले को, य शायद survive ना कर पाए, तो आप खुद को घर के अंदर ही रखें या फिर quarantine रहें, तो जादा अच्छा होगा, कहा जा रहा है कि ये चाइना के द्वारा बनाया हुआ वेपन है, बायो वेपन है, जो कि फिलहाल तो मेरे ख्याल से सरासर गलत है, जो ये corona का virus है, वो already जाना मान virus है, ये नया virus है ये नहीं, इसका सिर्फ एक third edition है, यानि कि already जैसे हमारे पास hepatitis के कई सारे types होते है, hepatitis A, hepatitis B, तो corona family से ये coronavirus का third type है, यानि कि अब इससे पहले जो SARS की बिमारी आई, फिर MERS की बिमारी आ चुकी है, उसी का ये third part कह सकते हो आप, यानि कि third type है ये coronavirus का, जिसे COVID-19 virus भी कहा जा रहा है, तो ये चाइना का बनाया हुआ weapon नहीं है, और तो और ये virus का जो construction है, यानि कि इसका जो biological impact है, आप इसका biological print भी अगर चेक करोगे, तो आपको पता चलेगा कि इसे lab में बनाया नहीं गया है, ये सिर्फ एक mutated जो virus है, वो SARS या MERS का ही एक तीसरा type है मैंने Facebook पे कुछ videos देखें, जिसमें लोगों को ये बता जा रहा है कि अगर आपको Corona हो जाएगा, तो आप zombies जैसे दिखने लग जाओगे, यानि कि आप दूसरों को भी काटोगे, यानि कि mindlessly किसी के पीछे भागोगे, मुझे actually बहुत हसी आ रही थी, कि लोगोंने क्या कि इतने सारे लोग zombie बनना शुरू हो जाएगा और एक दूसरे को खाना शुरू कर दें, तो कितना awkward होगा, बट ये बात भी गलत है, Corona virus का पता लगने में भी 14 दिन लग जाते हैं, तो eventually अगर आप Corona अगर आपको हो भी जाएगा, तो पता लगने में आपको 14 दिन लगेंग कि जो आपका ascorbic acid है, या फिर कोई भी type का acid जो आपको natural fruits में मिल जाता है, खटे फ्रल, तो लोगों ने नीबू बहुत जादा खरीदना शुरू कर दिया था, मैंने US में news भी देखी, कि लोगों ने नीबू इतने सारा amount में खरीद लिया, कि US ने नीबू के sale के ऊपर ही ब vitamins, तो सिर्फ vitamin C खा लेने से या फिर लहजों चबा लेने से आपकी immunity नहीं बढ़ने वाली है, हाँ ये चीज़े immunity बढ़ाने में help जरू करती है, बट balance के साथ में, यानि कि सब के सब आपको construction के लिए चाहिए आपकी body के immunity के लिए, तो सिर्फ vitamin C खाने से कुछ नहीं होगा, आप ये गलेश में भी ना पले तो अच्छा है, लोग ये भी कह रहे हैं कि गर्मी का मौसम आ जाने दो, ये virus खतम हो जाएगा, या फिर ठंडी जगह पर इतना ज़्यादा है, इसका impact देखने में क्यों नहीं मिल रहा है, तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि इस virus को ठंड या गर्मी की वजह से कम या जादा हो सकती है, बट एक बार अगर ये virus आपकी body में चला गया, तो जैसे कि आपको सबको पता होगा कि आपको आपकी body का internal heat है, यानि कि जो temperature है, एक certain number तक बना कर रखना पड़ता है, तो एक बार virus अगर आपके body के अंदर आ गया, तो virus को फर इस बात पर तो मैं बहुत हसता हूँ, लोगों को जैसे ही पता चला कि alcohol based solution से हाथ धोने से corona खतम हो जाएगा, तो एक काम करते हैं, चलो alcohol पीना शुरू करते थे हैं, और अंदर से भी virus को खतम करते हैं, दोस्तों ऐसा बिलकुल नहीं है, पीने वालों को बहाना चाहिए, त का काम शुरू कर दिया, अलकोहल से इस वारस का कोई नुकसान नहीं होने वाला, नुकसान होगा, तो आपके जेब को होगा, बस और कुछ नहीं, करशेए लगा हुआ है, कई सारे लोग इनीशल चीजे नहीं खरीद पा रहे हैं, जो काफी सारी चीजें होच चालू भी है, तो अभी काफी लिमिटेड अमांट में है, तो ऑफ़ोर्स लेन देन की बातने चालू है, कई सारी इली चीजों से भी, कई सारे से भी यह फैल र श्वाइडली हां है कि कोई भी जो वायरस है ऑफज यह हवा से तो फैलता नहीं है यह droplet से फैलता है आप सब जानते ही होगे कि यह निकि जब आप किसी से बात करते हो आपको जो sweat होता है तो अफकोर्स आपके हाथों में भी sweat क्रामिनेट जरूर करेगा और फिजिकली अगर आप उस नोट को हैंडल करते हो तो अगर आप पैसे की बात कर रहे हैं तो एक काम करो यूपी आई करो बैस्ट ऑप्शन है पैसे का डिजिटल ट्रांसफर हो जाएगा पेमिंट का पेमिंट और आपको वाइरस रिडरने की फिलहाल डव्योचे की और सीडीसी की इंफोर्मेशन के हिसाब से प्रॉपर्ली कुक किया हुआ मीट जो है उसको खाओगे तो कोई विमारी नहीं होने वाली है जो प्रॉपर्ली मीट कुक होने से मेरा मतलब है कि आप कच्ची सीज़र ऐसे कि आप सूशी खाते हो तो आप ऊचली उसमें पकाई हुई नहीं होती है बड़ अगर आप तंडूरी से दूरी इसलिए बना के रख रहे हो क्यों कि आप कोरोना के मजबूरी है तो डरने की बात नहीं है आप आराम से और आप आराम से बिर्यानी खा सकते हो बस इतना घ्यान रहे कि पकाया हुआ हो और ज लिखा उसमें वो मखी के अंडे हैं तो वीडियो में इसलिए मैं आपको दिखा भी नहीं सकता क्योंकि बहुत ही घिनोना है वो फिलाल एक नई information भी आई है कि क्या मखियों से कोरोना वारस फैल सकता है सब को पता है मच्छर से तो नहीं होता क्योंकि मच्छर के पेट में वारस डिस्ट्रॉई हो जाता है बड़ मख्य से कैसे वारस फैल सकता है sadly ये भी एक सही बात है कि मक्खियों से भी ये वाइरस फैल सकता है अगर कोई person जिसे Corona virus का infection है वो ODF यानि की orphan defecation करता है तो अगर उसके feces के ओपर कभी कोई मक्खी बैठती है तो of course जो virus है उस मक्खी के पैर से चिपकने वाला ही है अगर वो मक्खी किसी ऐसे जगह पे land करती है यानि कि human skin या फिर कोई ऐसी चीज जो human consumption के लिए बनी हो उसके अंदर जाती है तो of course वो वाइरस को transmit कर सकती है तो आप proper hygiene बना के रखें मक्खियों से दूर रहें तो आपको कोरोना से डरने की कोई ज़रूत नहीं होगी तो मक्खियां हाँ वाइरस को transmit कर देती है फिलहाल हम 21 days के लिए lockdown में है यानि कि होम quarantine में है इस वाइरस का जो incubation period है 14 days का है तो यानि कि इसको अगर किसी से दूसरे परसन से दूसरे परसन को transmit होने में ज़्यादा वक्त तो नहीं लगेगा लेकिन 14 days में आपको पता चल जाएगा लेकिन अगर आप खुद को quarantine करके रखते हो तो ये दूसरे को transmit होगा नहीं अप इतली की deaths और infected लोगों की अगर आप number देखोगे तो आप ये देखोगे कि काफी साधा जो population है जिनको ये infection है उनमें वो लोग ज़्यादा है जिनकी immunity कम है और उन्हेंने quarantine को follow नहीं किया था इवन US में भी same case है इंडिया on other hand हम forced quarantine में हैं अब ज़रूरी चीजों के अलावा और किसी चीज के लिए बाहर ना निकले दिक्कत ये होगी कि हमारे पास जो medical facilities है वो भी limited amount में है तो prevention is better than cure तो आप घर के अंदर रहें बाहर ना जाएं sanitization का पूरा धियान रखें और जैसे ही आप virus को फैलने से रोकते हो तो आप अपने आपको ही नहीं आपकी पूरी family आपके पूरे neighborhood को safe रखते हो so you can be the hero while staying at home अगर आपके पास coronavirus को लेकर कोई सवाल है आप मुझे मेरे page पर follow कर सकते हो आप मुझे instagram पर question कर सकते हो और अगर आप चाहो तो मुझे twitter पर भी ये question कर सकते हो be safe, be secure तो इस time मैं कहूंगा be safe, be secure and be at home expectation यही रहेगी मेरी कि आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया हो अगर अच्छा लगा हो तो आप मुझे like, share और मेरे channels को subscribe भी कर सकते हो comment करके बताओ कि आप आपके quarantine days को कैसे follow कर रहे हो आप क्या कोई hobby develop कर रहे हो या फिर आप chill कर रहे हो घर पे तो फिलाल आज के लिए इतना ही मैं आपको मिलूँगा अगले वीडियो में तब तके लिए take care